विम्ल, भी इंडास्ट्रीव के आऊंगा, व लिविट इंड़स्ट्रीव के कुछ एक्टर हैं, तो उनका मैं मिमिक्री मैं करओंगा, अभी स्रीमान गुलसन गवर जी वो तो फिलिम में रोज आते हैं उनका फिलिम है आप लोग देख चुके हैं तो उनका मैं मिमिक्री करूँगा और फिर रितिक रोसवन जी का भी मैं मिमिक्री करूँगा तो अगर इस मिमिक्री में अगर मेरा कोई भी अगर गलती थोड़ा स भी हो जाए तो प्लीस दर्शोकों मुझे माफ करना और आप लोग मुझे कॉमेंट माध्यम से कॉमेंट दे के मुझे बताना की ताकि मैं और भी मिमिक्री करने में कामियाब हो सकूँगा तो आप लोग खुदा के पास भगवान के पास आप लोग दूआ कीजिए दूआ है और गुल गफे उनके बाप बेटे को मार मार के दोनों चेरे को गुल गफे बना दिया है मैंने कितनी लोटो रहे कितनी प्लेट की नोटो है चाट खाने की नहीं नहीं आसा नहीं है आतंगबादी तुमारी घर में आतंगबादी भुसी है क्योंकि उन्हें पकड़िया खाने की बहुत शौक है जाता हूं गैर मुल्क में डूणता हूं से जैसे मुझे गोल गफे खाने की बहुत शौक है इसलिए मैं जाता हूं गैर मुल में उन्हें भी पकड़ियां खिल यूट लोटों के हराम है क्योंकि जिंदेगी का मज़ध क्ळक्ते में यहां के लोग अच्छे नहीं है। करना मैं इतना ही करता हूं और यह mimicry आप लोगों को आठा लगा आमर हसी सखल पुहा जो कार्जकरम मैंने बनाया मुझे मैंने बनाया है आप अब लोगों को अगर यह mimicry अच्छा लगा तो प्लीष मेरे भीमो प्रोडॉक्षोन les लोग लाइक कीजिए श्यार कीजिए सुस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन क्लिक कीजिए और कमेंड माध्यम से हमें बताइए कि आप लोग बताइए कि हम मैं और भी मिमिक्री करने में सफल हूं सफल हूंगा तो कम्याब हो सकूं तो आप लोगों के पास इतना ही मैं नमस करता हूं नमस्कार दर्शक बंधू आमर हसी सखाल्प कार्जोक्रम के आपन मने देखू छन तो इब इत्रे मुई दूटा बल्यूट इंडस्ट्यू रो मिमिक्री कोरी छे दूटा बल्यूट या आमर हिंदी एक्टर गुल्सन गोबर आव रितिक रोशन रो जोदी आपन मन को भल लागला था हैले मोते कमेंड माद ध्यूमरे जोनाबे आव भीमा प्रोडॉक्ट्चन यूटूब टेनल के आपन मने लाइक करवे सब्सक्राइब करवे श्यार करवे आओ बेल आइकन के क्लिक कर देवे आ कमेंड माद ध्यूमरे मोते जोनाबे जैन ता कि मुई अपन मान को सपोड मोते न्याति दोरकार तो मुई को यसी आपन मान के वळ लागला तो सहार भी क्टैमिंड मोते मदे रागला था आओ भीन आ विमा प्रोडुक्ट्चन यूटूब चैनल के टे लिगिंग कर सब्सक्राइब कर देवे जैजए शमले जैयो शंब नात। ये एपीसोड के मुई आजी इना रोखूँ छे आगामी एपीसोड रे फिर देखाया मा